Hello everyone, मैं निधि और आज मैंने बनाई है रायताबूँदी। रायताबूँदी बहुत ही क्रंची और बहुत ही अच्छी बनी है और ये आ, मैंने घर पर दो आ, ही चीज़ों से तैयार की है जो बिल्कुल क्रंची है। देखो किस तरीके से ये फूट रही है, देखिए फूटने की आवाज़ भी आपको आ रही होगी। ये बिल्कुल बाजार जैसी रायताबूँदी मैंने घर पर तैयार की है। थोड़े से ही सामान में मेरी ढेरों बूंदियाँ तैयार हो गई हैं और ये GLUTEN FREE है क्योंकि मैंने सारा GLUTEN FREE प्रोडक्ट ही इसमें यूज़ किया है। चलिए अब अपनी रेसिपी रायताबूँदी बनाने की शुरू करते हैं। बूँदी बनाने के लिए मैंने एक कटोरी जो है बेसन लिया है। बेसन का वन थर्ड मैंने चावल का आटा लिया है। चावल का आटा मैंने इसको क्रंची बनाने के लिए लिया है और आप इसकी जगह किसी और चीज का भी यूज कर सकते हैं, जैसे मैदा का, लेकिन मैं GLUTEN FREEbundi बना रही हूँ तो इसलिए मैं चावल के आटे का यूज करूंगी और चावल का आटा इजीली आपको मिल जाएगा। कुछ मैंने जो करी पत्ता होता है उसकी लीव्स ली है और इसको मैं क्रश करूंगी अभी बारीक। और मैंने पुदीना लिया है जिसको मैंने घर पर ही तैयार किया है और इसको बारीक इस तरीके से बना लिया था। हम इसका एक घोल तैयार करेंगे। इन सब चीजों को मिलाकर इसमें हम जो और मसाले डालेंगे वो मैं आपको तभी बताऊंगी कि इसमें हम और क्या-क्या मसाले ऐड करने वाले हैं। इस मिक्सचर को घोलने के लिए मैंने इस तरीके का एक भिगोना लिया है जिसमें मैं पहले ये अपनी बेसन जो है वो डाल दूंगी। जो चावल का आटा है वो भी इसी में ऐड कर दूंगी। पुदीना अपने अकॉर्डिंग आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब जो ये लीव्स हैं इनको हम बारीक क्रश कर लेंगे। आप इस तरीके से हाथ पे इस तरीके से क्रश कर लीजिए। देखिए ये इस तरीके से इजीली क्रश हो रही हैं क्योंकि मैंने इनको अच्छे से सुखा लिया था। आप चाहे तो थोड़ा सा इनको ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं, उसके बाद इन्हें क्रश कर सकते हैं। मैंने इनको डायरेक्ट ही इसी तरीके से क्रश कर लिया और अपने मिक्सचर में ऐड कर दिया। मैं थोड़ी सी काली मिर्च भी ऐड करूंगी। आधा स्पून मैं नमक, सॉल्ट इसमें यूज करूंगी। थोड़ी सी मैं हल्दी का भी यूज करूंगी। थोड़ा पिसा हुआ जो धनिया होता है वो भी मैं इसमें ऐड करूंगी। अब हम इस मिक्सचर को अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो सारी चीजें हैं वो अच्छे से इसके अंदर मिल जाएं। देखिए इस तरीके से मिक्स करने पर जो हमारी सारी चीजें हैं वो अच्छे से इसमें मिक्स हो गई हैं। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे। इस मिक्सचर को हमें ना तो ज्यादा गाढ़ा बनाना है और ना ही ज्यादा पतला बनाना है। पहले ही थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लें ताकि इसमें गांठें ना पड़े। बीच-बीच में थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते रहें। ध्यान रखें पानी उतना ही डालें जितना कि हमें जरूरत है। देखिए हमारा जो मिक्सचर है अभी इस तरह का हुआ है। हमें थोड़ा सा और इसे अभी पतला करना है। हम थोड़ा सा पानी और इसमें ऐड करेंगे।
और फिर इसे धीरे से मिक्स करेंगे। इस तरह से बूँदी जो हम बनाते हैं वो बाजार से भी अच्छी बूँदी बनती है और बिल्कुल प्योर होती है। हमें इस तरीके का घोल जो है अपनी बूँदी के लिए तैयार करना है। इस घोल की जो कंसिस्टेंसी है वो इस प्रकार से होनी चाहिए और इसमें गांठें नहीं होनी चाहिए। इतना सा हम इसमें खाने वाला सोडा ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब हमारा जो मिक्सचर है वो बिल्कुल तैयार है। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए रख देंगे। तब तक हम गैस पर अपनी कढ़ाई रख लेते हैं और तेल गरम करते हैं। बूँदी जो होती है वो सरसों के तेल में ही बनाए तो अच्छा है, मैं इसलिए सरसों का ही ऑयल इसमें यूज़ कर रही हूँ। ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने दें। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा, मैं अपनी बूँदी बनाने के लिए जो इस तरह की कलछी आती है उसका यूज़ करूंगी। अगर आपके पास इसकी जगह इसका कोई बर्तन है तो उसे भी यूज़ कर सकते हैं। तेल हमारा जो है अच्छे से गर्म हो चुका है। आप एक बार इस तरह से चेक कर लीजिए। अब हम इस पलटे को इस तरीके से रख लेंगे और इस पर जो है अपनी जो हमने ये घोल तैयार किया था वो डालेंगे। जब आप ये घोल डालें बड़े ध्यानपूर्वक डालें। देखिए इस तरीके से आप इस पे अपना जो घोल है वो डालेंगे और इस तरीके से चलाएंगे या इस तरीके से इसे ऐसे हिलाते रहें तो आपकी जो बूंदियां हैं वो इसमें गिरती रहेंगी। बिल्कुल परफेक्ट बूँदी जो है आपकी बनकर तैयार होंगी। जब आप इस तरह से बूँदी बनाएंगे तो आप मार्केट की बूंदियां लाना भूल जाएंगे। ये कम खर्च में ज़्यादा बूँदी बन जाती हैं। अब इस तरह के चमचे से आप इन्हें चला लेंगे। देखिए जो बूँदी है वो काफ़ी सिक गई है और आप इस तरीके से इन्हें चलाते चलाएं और चलाकर इस तरीके से सारी बूंदियों को निकाल लें। देखिए आप जो ये बूँदी है वो बिल्कुल तैयार है और देखो कितनी क्रश जो है हमारी बूँदी बनी है एकदम। इस तरीके से मैं सारी बूंदियां बना लूँगी। अब मैं इन्हें एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और इस तरीके से मैं अपनी बाकी जो बूंदियां हैं उन्हें बना लूँगी। देखिए मेरी जो बूँदी है वो बिल्कुल तैयार है और कितनी सारी बूँदी जो मेरी बनी है। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।